हेलो दोस्तों, मेरा नाम है वक़ब और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपनी फ्लाइट के अंदर Extra Luggage को ले जा सकते हैं। यानी कि आपका जो भी वजन है वो पूरा भर चुका है, बट अब भी कुछ सामान बाकी है जिसे आप ले जाना चाहते हैं फ्लाइट के अंदर, बट समझ में नहीं आ रहा कैसे लेकर जाएं। तो सबसे पहले यहां पर मैं आपको तीन फैक्टर यानी कि तीन ऐसी चीजें बता दूं जो आपको फ्लाइट में एक्स्ट्रा वजन ले जाने से पहले पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज है कि आपकी फ्लाइट कौन सी है। फ्लाइट दो तरीके की होती है, एक लो कॉस्ट एयरलाइन होती है और एक फुल सर्विस एयरलाइन होती है। जो लो कॉस्ट एयरलाइन होती है, नाम से ही पता चल रहा होगा कि ये अपने टिकट जो है सस्ते में बेचती है। सस्ते में टिकट बेचने के लिए ये अपनी सर्विसेज के साथ कॉम्प्रोमाइज करती है। यानी कि इन फ्लाइट में अगर आपको Extra Luggage लेकर जाना है, अगर आपका थोड़ा सा भी लगेज ज्यादा हो गया, यानी कि सौ दो सौ ग्राम भी लगेज ज्यादा हो गया, तो ज्यादातर एयरलाइंस जो हैं आपसे इन सौ दो सौ ग्राम के भी पैसे ले लेंगी। बट वहीं पर जो फुल सर्विस एयरलाइन होती है वो थोड़ा बहुत आपके साथ रियायत कर देती हैं। तो यहाँ पर ये दोनों एयरलाइंस जो है, दोनों में मैं आपको Extra Luggage ले जाने की ट्रिक बताने वाला हूं। इसके अलावा आप सेकंड फैक्टर पे आते हैं। सेकंड फैक्टर ये है कि आपको लगेज जो है अपनी एयरलाइन में किस तरीके से मिला है। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं, ये मेरे पास मेरे दो टिकट हैं और सबसे पहले ये वाले टिकट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ आप देखेंगे, यहाँ पे मुझे दो लगेज मिला है। एक cabin baggage, cabin baggage हर फ्लाइट में मिलता है और यहाँ पे जो सेकंड वाला है ये है चेक इन बैगेज जो कि 30 किलो मिला है। अब यहाँ पे जब आप मेरा ये सेकंड टिकट चेक करेंगे तो यहाँ आप देखेंगे जहाँ baggage allowance है 2 पीस। ज़्यादातर एयरलाइंस में 1 पीस का जो वेट होता है वो 23 केजी होता है, यानी कि 2 पीस में हो गया 23 प्लस 23 यानी कि 46 केजी। 2 पीस में आपको दो बैग रखने हैं, एक बैग आपका 23 किलो का रहेगा और दूसरा बैग भी आपका 23 किलो का रहेगा। और यहाँ पे ये जो 30 किलो वाला वजन है ये आप एक बैग में भी रख सकते हैं और मल्टीपल बैग में भी रख सकते हैं। ये ओवरऑल 30 किलो वजन जो है वो आपका एक्सीड नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर दोनों टिकट में दोनों तरीके के baggage, check in baggage allowance में आप थोड़ा बहुत वेट बढ़ा सकते हैं। कितना वेट बढ़ा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे फ्री baggage allowance है, यानी कि चेक इन बैगेज में आप 30 किलो ले जा सकते हैं, तो यहाँ पे आप 1-2 किलो एक्स्ट्रा ले जा सकते हैं। अगर आपके 30 किलो में 1-2 किलो एक्स्ट्रा हो जाएगा और अगर आपकी फ्लाइट फुल कैरियर एयरलाइन है तो यहाँ पे आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा, ये एयरलाइन आपको थोड़ी बहुत रियायत दे देगी 1-2 किलो के लिए। बट वहीं पर जहां पर ये दो पीस अलाउ होता है, एक पीस में 23 किलो, ज़्यादातर एयरलाइंस 23 किलो देती हैं, तो आपकी जो भी एयरलाइन है आप एयरलाइन से बात करेंगे कि उनके एक पीस में कितना किलो वजन होता है। तो यहाँ पर ये मेरी टिकट में थी कुवैत एयरवेज, कुवैत एयरवेज में वन पीस का वजन था 23 केजी। तो यहाँ पर एक पीस के अंदर मैं 1 किलो से लेके 2 किलो तक वजन बढ़ा सकता था, यानी कि 23 इसमें पहले से था, 2 किलो मैंने वजन बढ़ा लिया तो ये हो गया 25 किलो। एक पीस हो गया मेरा 25 किलो का और दूसरा पीस हो गया मेरा 25 किलो का, यहाँ यानी कि 23 किलो से मेरा वजन हो गया 25 किलो, यानी कि टोटल पहले था 46 किलो और बाद में Extra Luggage ऐड करने के बाद मेरा हो गया ये 50 किलो। तो दोनों में फ़र्क यही है कि अगर आपको केजीज में दिया हुआ है तो आपके केजीज से 1-2 किलो ज़्यादा एक्सीड नहीं होना चाहिए, बट वहीं पर पीसेस में दिया हुआ है तो एक पीस के अंदर आपका एक दो किलो एक्सीड हो सकता है, एक दो किलो से ज़्यादा एक्सीड एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। अब ये बात हो गई चेक इन बैगेज की। अब यहाँ पर बात करते हैं cabin baggage की। अगर आपकी फुल सर्विस एयरलाइन है और उस एयरलाइन के अंदर आपका चेक इन बैगेज पूरा भर गया है, चेक इन बैगेज में अब आप ये जो एक्स्ट्रा बताया है ये डाल दिया, इसके बाद भी आप जो है अब कोई भी एक्स्ट्रा वेट नहीं ले जा सकते। इसके बाद आपके पास लैपटॉप बचता है। अब आप लैपटॉप को cabin में ही, जाहिर सी बात है लैपटॉप में बैटरी पड़ती है और लैपटॉप को आप cabin में लेकर जाएंगे, बट जो फुल सर्विस एयरलाइन होती है उसमें से ज़्यादातर एयरलाइंस आपको लैपटॉप के लिए एक एक्स्ट्रा बैग प्रोवाइड करती हैं, यानी कि आप अपना लैपटॉप को एक्स्ट्रा बैग में ले जा सकते हैं। उसके अंदर सिर्फ लैपटॉप और लैपटॉप से जुड़े हुए ही सामान होने चाहिए, कोई एक्स्ट्रा सामान आपके पर्सनल पैकिंग का नहीं होना चाहिए, तो वो भी आप ले जा सकते हैं। वो लैपटॉप बैग आप cabin baggage में ले जा सकते हैं as a extra cabin baggage, यानी कि यहाँ पे ये जो सात किलो cabin baggage लिखा है इसके अलावा लैपटॉप बैगेज अलाउड होता है ज़्यादातर फुल सर्विस एयरलाइन में। अब आपकी फुल सर्विस एयरलाइन में अलाउड है कि नहीं है ये बात आपको जो है अपनी एयरलाइन के कस्टमर केयर पे कॉल करके पता करनी पड़ेगी या फिर उनके वेबसाइट पे जाकर चेक करना पड़ेगी। अब यहाँ पे दो तरीके से एक्स्ट्रा वेट ले जाने का मैंने तरीका बता दिया। सबसे पहले तो यही है कि चेक इन बैगेज में आप किस तरीके से एक्स्ट्रा लेकर जाएंगे, तीस किलो में कैसे और पीसेज वाले में कैसे। अब यहीं पे cabin baggage में भी मैंने बता दिया कि अगर आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप आप एज ए एक्स्ट्रा ले जा सकते हैं। अब बात आती है दो लास्ट तरीकों की। अब वो दो लास्ट तरीके क्या हैं? सबसे पहला तरीका उन लास्ट तरीकों में से एक कि आप cabin baggage में एक्स्ट्रा वेट आप रख सकते हैं। यहाँ पे सात के जी अलाउ है तो यहाँ पे आप जितना चाहे उतना वेट रख सकते हैं। बट यहाँ पे एक ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट क्या है, तो यहाँ पे आता है तीसरा फैक्टर काम में। तीसरा फैक्टर क्या है, जब आप एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे तो एयरपोर्ट पे आप अपना बोर्डिंग पास लेने जाएंगे, तो जहां बोर्डिंग पास लेंगे आपका सारा वेट वगैरह वहीं होगा। अगर आपका चेक इन बैगेज का वेट फुल है, यानी कि अगर उस एयरलाइन ने आपको तीस किलो दिया है और आप तीस किलो फुल भर के ले गए, तीस का बत्तीस करके ले गए, तो वो आपका शोल्डर बैग जो होता है शोल्डर बैग का भी वेट करते हैं। बट वहीं पर अगर आपको तीस के जी अलाउड है और वहां पर आप पच्चीस किलो या फिर बीस किलो चेक इन बैगेज में भर के ले गए, यानी कि जितना अलाउड है उससे काफी ज्यादा कम वेट भर के ले गए, तो वो आपका शोल्डर बैग चेक नहीं करते हैं। तो यहाँ पर अब बात आती है कि आपका जितना भी baggage allowance था आपने उतना भर लिया, बल्कि उसमें एक्स्ट्रा भर के वहां पर बोर्डिंग पास जिस काउंटर पे मिलता है वहां आप ले गए, तो वहां आपका चेक इन बैगेज भी वेट होगा, आपका शोल्डर बैगेज भी वेट होगा। अब यहाँ पे आपको ट्रिक लगानी है कि आप कैसे भी करके चेक इन बैगेज को तो आप वेट करा लें, बट आपका शोल्डर बैगेज जो है वो वेट ना हो। अगर आपका शोल्डर बैगेज वेट हो गया तो वहीं पे वो आपसे चार्जेस ले लेंगे एक्स्ट्रा वेट के लिए, क्योंकि वो पहले ही चेक इन बैगेज में अलाउ कर, बट cabin baggage में वो एक्स्ट्रा अलाउ नहीं कर सकते। तो यहीं पे आपको अपना दिमाग लगाना है कि किस तरीके से आप जो है अपने cabin baggage को वेट होने से बचा सकते हैं। अब यहाँ पे तीसरे फैक्टर में जो है एक चीज़ तो ये हो गई, तीसरे फैक्टर में एक और चीज़ है।
आपका चेक इन बैगेज वहाँ पे सबमिट हो गया और आपने किसी भी तरीके से अपने केबिन बैगेज को वेट नहीं कराया। तो अब आप क्या करेंगे, अब आप बोर्डिंग पास वाले काउंटर से चलेंगे, चलते चलते आप पहुंचेंगे इमिग्रेशन की तरफ। विदेश में कुछ देशों में ऐसा होता है कि इमिग्रेशन से पहले वेट मशीन रख, रखी हुई होती है और वहाँ पे एक बंदा बैठा होता है। उस बंदे का काम यही होता है कि वहाँ से जो भी इमिग्रेशन की तरफ जा रहा है उसके केबिन बैगेज को वो चेक करता है, देखता है क्या पैसेंजर के केबिन बैगेज का साइज़ लिमिट में है या नहीं, या उसका वेट जो है लिमिट में है या नहीं। तो वहाँ पे वो जो बंदा बैठा होगा उससे आपको बच के निकल के आपको इमिग्रेशन में जाना है। एक बार आप इमिग्रेशन की लाइन में पहुंच गए तो वहाँ पे आपको कोई भी डिस्टर्ब करने नहीं आएगा। ध्यान आपको ये रखना है कि जब आप एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे तो आपका किसी भी तरीके से आपका जो शोल्डर बैग है वो वेट नहीं होना चाहिए। वेट हो गया तो आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ सकते हैं या फिर आपको सामान निकाल के अपना फेंकना पड़ेगा वहीं कहीं, या फिर वापस अगर आपके साथ कोई आया तो उसे देना पड़ेगा। तो कोशिश यही करना है कि आपका केबिन बैगेज जो है वो वेट ना हो। इसके अलावा आप अपने साथ इस तरीके के छोटे बैग्स भी अपने साथ रखिएगा। ये बैग्स डॉक्यूमेंट्स रखने के काम आते हैं, बट ये छोटा बैग आप जैसे कि देख सकते हैं ये दो तीन किलो वजन एक्स्ट्रा फ्लाइट के अंदर आपको ले जाने में मदद कर सकता है। फिर सेम आपको वही करना है जैसे आपने अपने केबिन बैगेज को वेट होने से बचाया था, सेम उसी तरीके से। और इन बैगेज को आपको इस तरीके से पैक करना है कि ये ज़्यादा फूले हुए ना लगे, ऐसा ना लगे कि इसमें आपने बहुत सारा सामान भर रखा है। बस ये इस तरीके के लगे कि इसके अंदर आपने जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखे हुए हैं, बट डॉक्यूमेंट्स की आड़ में आप इसके अंदर भी एक्स्ट्रा वेट ले जा सकते हैं। अब ये जो केबिन बैगेज ले जाने वाला मेथड है ये आपका लो कॉस्ट कैरियर पे भी काम कर सकता है और फुल सर्विस एयरलाइंस पे भी काम कर सकता है, बट यहाँ पे टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने केबिन बैगेज को वेट होने से कैसे बचाओगे। अब यहाँ पे मैं आपको लास्ट मेथड बताने वाला हूँ कि लास्ट मेथड में आप कैसे एक्स्ट्रा वजन ले जा सकते हो। तो ये जो लास्ट वाला मेथड है ये सभी एयरलाइंस पे काम करेगा, इसमें कोई रिस्क नहीं है, इसमें टोटली टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको कोई भी अपना केबिन बैगेज को या फिर चेक इन बैगेज को वेट करने से भी नहीं बचाना है, आपको कुछ नहीं करना है। आपको सिंपली ये करना है, आपके जितने कपड़े हैं आपको एक के ऊपर एक अपने कपड़े पहनने हैं। यानी कि आप पैंट पहने हुए हैं तो पैंट के ऊपर एक और पैंट पहन लीजिए, उसके ऊपर लोअर पहन लीजिए, आप टी शर्ट पहने हुए टी शर्ट के ऊपर शर्ट पहन लीजिए, शर्ट के ऊपर जैकेट पहन लीजिए। और आप कोशिश करिए आपके जितने भी भारी भारी कपड़े हैं उन कपड़ों को एक के ऊपर एक करके पहन लीजिए, क्योंकि जितना सामान आप पहने रहेंगे उतने सामान का वेट नहीं होता है। अब आप चाहे 10 किलो पहने, 20 किलो पहने, आप जो भी वेट पहने हुए हैं उसका कोई भी वेट नहीं होगा। तो ये सारा सामान पहनने के बाद अब आप आखिर में एक काम और कर सकते हैं, आपके पास जितना भी भारी भारी सामान है वो सब आप अपनी जेबों के अंदर रख लीजिए। आपकी जितनी जेब है, अगर आपने दो पैंट पहन रखी है, दोनों पैंटों की जितनी जेब है, या फिर कोशिश करिए सबसे ऊपर वाली पैंट जो आपने पहनी है वो कार्गो पैंट हो, क्योंकि कार्गो पैंट में बहुत सारी जेबें होती हैं और जेब भी बड़ी बड़ी होती हैं, और आपने ऊपर से जो जैकेट डाली उसके अंदर भी खूब ढेर सारी जेब हो और बड़ी बड़ी जेब हो, तो आप जितना सामान उन जेब के अंदर भर सकते हैं वो आप टोटली भर लीजिए। तो ये सब पहनने के बाद एक बार आपने इमिग्रेशन की लाइन में लग गए तो आपका इमिग्रेशन होगा, सिक्योरिटी चेक होगा, सिक्योरिटी चेक के बाद आप वहीं पे कहीं भी टॉयलेट वगैरह जा सकते हैं। और टॉयलेट में जाने के बाद अपना जितना भी वेट है उसे लूज़ करिए, यानी कि कपड़े वपड़े सब उतार के और अपने साथ बैग वैग रखिएगा, तो बैग के अंदर वो सारा सामान भर लीजिएगा और भर के आप सिंपली एक्स्ट्रा वेट ले जा सकते हैं अपनी एयरलाइन के और अंदर और एयरलाइन से वापस जहां भी जा रहे हैं आप वहां पहुंच सकते हैं। और यहाँ पर मैं एक बात और बता दूं, आपको केबिन बैगेज किस तरीके से पैक करना है, चेक इन बैगेज किस तरीके से पैक करना है ताकि आपका बैगेज जो है सिक्योरिटी चेक में ना रुके, इसके लिए मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ, पर आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप उसे चेक कर सकते हैं। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।